हेलो दोस्तों तो आज हम लेकर आए हैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी खट्टी मीठी तीखी चटनी की रेसिपी, जिसको बनाना बहुत ही आसान है। आपने आम की चटनी, टमाटर की चटनी बहुत बार बनाई होगी, एक बार इस तरह से सेब की चटनी बना करके देखिएगा, यकीन है आपको ये बहुत पसंद आएगी। आप इसको पूड़ी, पराठा किसी के साथ भी खाइए, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है ये खट्टी मीठी तीखी चटनी। इस समय सेब का सीज़न भी चल रहा है, मार्केट में खूब सेब आ रहे हैं, तो आप इस तरह से चटनी बना करके स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं टेस्टी चटनी। तो यहाँ पर हमने 500 ग्राम सेब ले लिए हैं। आप कैसे भी सेब ले सकते हैं, छोटे साइज़ के या फिर बड़े साइज़ के, और इनको हमने अच्छे से धो लिया है। अब इसको हमें छीलना है। जब हम चटनी बना रहे हों तभी इनको हमें काटना है, छीलना है, नहीं तो अगर पहले से हम इनको काट के रख देंगे तो ये काले पड़ जाते हैं। तो चटनी बनाते समय ही ये प्रोसेस करें। तो यहाँ पर इनको हम छील लेंगे और इसमें जो बीज हैं उनको हम निकाल देंगे, नहीं तो जब आप चटनी खाएँगे तो ये मुंह में बीज आएंगे तो अच्छे नहीं लगेंगे। तो इस तरह से हमने छिलके को और बीज को निकाल दिया है। अब इनके हमें छोटे-छोटे पीसेस कट करना है, क्योंकि इससे हम चटनी बना रहे हैं तो छोटे-छोटे पीसेस कट करेंगे जिससे कि ये जल्दी से गल जाएं। तो यहाँ पर एकदम बारीक हम इनको कट कर लेंगे। बहुत ही स्वादिष्ट चटनी बनती है ये। जब आप इसको एक बार बनाएंगे तो बार-बार बनाना पसंद करेंगे। तो इस तरह से इनको हमने छोटे पीसेस में कट कर लिया है। अब एक पैन लेंगे और इसमें दो से तीन छोटा चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल गर्म हो जाए तब डालेंगे आधा चम्मच सौंफ और साथ ही यहाँ पर हम मिलाएंगे चौथाई चम्मच जीरा और साथ ही यहाँ पर हम मिला देंगे चौथाई चम्मच कलौंजी। इन सभी मसालों से चटनी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो इन्हें हमें 20 से 30 सेकंड इस तरह से रोस्ट कर लेना है जिससे कि इनका फ्लेवर उभर के आए। तो फ्लेम को यहाँ पर हमें स्लो ही रखना है। अब यहाँ पर हम मिला देंगे कटे हुए सेब। जितना बारीक हो उतना बारीक आप इनको काटें तो चटनी बहुत ही बढ़िया बन जाएगी, झटपट बनेगी। तो इनको हमें मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरह से। और ये देखिए बढ़िया से मसाले मिक्स हो गए हैं। अब यहाँ पर हम मिलाएंगे नमक। तो यहाँ पर हम मिलाएंगे आधा चम्मच काला नमक। काले नमक से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, तो काला नमक चटनी में ज़रूर मिलाएं। और आधा चम्मच मिला देंगे सफ़ेद नमक और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक मिलाने से इसमें से मॉइस्चर रिलीज़ होगा जिससे कि सेब जल्दी से गल जाएंगे। तो इसको हम कवर करके दो से तीन मिनट स्लो फ्लेम पर अच्छे से गलने देना है। तो ये देखिए दो मिनट हो गए हैं, हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए कितना पानी इन्होंने रिलीज़ कर दिया है जिससे कि बहुत ही आसानी से गल जाते हैं और नीचे जलते भी नहीं हैं। अब यहाँ पर हम कुछ मसाले मिलाएंगे। तो एक चम्मच मिला देंगे कश्मीरी लाल मिर्च और आधा चम्मच मिला देंगे लाल मिर्च और साथ ही यहाँ पर एक चम्मच मिला देंगे चाट मसाला। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और कश्मीरी लाल मिर्च से कलर बहुत अच्छा आएगा। तो बढ़िया से इनको हम मिक्स कर लेंगे। चटनी पकाते समय हमें इसमें इतने ही मसाले मिलाना है। तो कवर करके इसको हमें दो मिनट के लिए और पकने देना है। तो गैस की फ्लेम को स्लो कर देते हैं और इसको कवर करके दो मिनट के लिए पकने देते हैं। तो ये देखिए दो मिनट बाद हम चेक करेंगे।
और ये देखिए सेब हमारे गल गए हैं तो इस तरह से स्पैचुला से बीच बीच में हम मैश भी करते जाएँगे, जिससे कि चटनी बन जाए इनकी। अब यहाँ पर हम मिलाएँगे चौथाई कप चीनी। चीनी आप सेब के अकॉर्डिंग मिलाएँ, यदि सेब खट्टा है तो यहाँ पर आप आधा कप चीनी मिलाएँ। यहाँ पर ये सेब जो हमने लिया है वो मीठा है तो यहाँ पर हमने सिर्फ़ चौथाई कप ही चीनी मिलाई है। और इसको लंबे समय के लिए स्टोर करने के लिए यहाँ पर हम मिला देंगे दो चम्मच वाइट विनेगर। इससे चटनी लंबे समय के लिए आप स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होगी और इससे इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है। तो बढ़िया से इसको हमने मिक्स कर दिया है और कवर करके दो मिनट और अच्छे से इसको हमें पकने देना है, जिससे कि जो साबुत साबुत अभी सेब है वो अच्छे से मिक्स हो सकें। विनेगर डालने से ये बहुत ही झटपट गल जाते हैं। तो इस तरह से स्पैचुला से हम मैश कर लेंगे इनको, जिससे कि थोड़ा खड़े खड़े सेब और थोड़े से मिक्स सेब बहुत अच्छे लगेंगे चटनी में। तो अच्छे से इनको हमने मिक्स कर लिया है। ये देखिए, चटनी के रूप में आ गई है। अब इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए लास्ट में हम मिलाएँगे चौथाई चम्मच सोठ, यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, इसको ज़रूर मिलाएँ। चटनी में इसका टेस्ट बहुत बढ़िया लगता है। तो अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे। अब हमारी चटनी बन करके हो गई है तैयार। बहुत ही स्वादिष्ट चटनी बनी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप भी। तो इसको हम स्टोर कर लेंगे इस तरह से। कोई कांच का बर्तन ले लेंगे या एयर टाइट कंटेनर, उसमें इसको रख करके आप दो से तीन महीने आराम से एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट है। इतने महीने तो ये बचेगी नहीं, क्योंकि इतनी अच्छी बनती है ना कि पूड़ी पराठे के साथ आप यही खाना पसंद करेंगे। तो ये लीजिए, बन करके तैयार हो गई है बहुत ही स्वादिष्ट खट्टी मीठी तीखी चटनी। मसालेदार seb ki chutney आप इस तरह से ज़रूर बना करके ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगी। आप इसका टेक्सचर भी देख सकते हैं कितना बढ़िया है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए थैंक यू.